आप लोगों को किकेस्टों क्लाशे में स्वागत है और इस चेनल को सब्सक्राब एं लाइक करना न भूलें और बेल आकोन का बटन दबादें आज परते लेकर संख्या तिरा लिखाएंगे पेंसिल कॉपी लेकर त्यार हो जाएं पहले 70 के स्पीड में फिर 80 के स्पीड में लिखाएंगे रेडी लास्ट रेडी अस्टार्ट महोद है यह भी विचार किया गया है कि जो ब्यक्ति समाज में काम करता है चाहे आविश्कार का काम करे चाहे दुसरा कोई काम करे उसको उस काम में तब तक सफलता नहीं मिल सकती है तब तक की समाज का सहयोग या समाज ने जो परिश्रम किया है या कुछ आविश्कार किया है उसका उपयोग उसको प्राप्त ना हो उसका उपयोग अवाह ना कर सके इसलिए जब भी कोई व्यक्ति किसी वस्तु का अविश्कार करता है तो अविश्कार करने में ना केवल उसका अपना परिश्रम रहता है लेकिन साथ ही साथ समाज ने जो काम किया होता है चाहे बिज्ञान के सेत्र में या प्राप्तोग की के सेत्र में या किसी अन सेत्र में उस सबसे भी अवाह लभानवीत होता है इसलिए जब हम किसी अविश्कार के अधिकार की रच्षा करना चाहते हैं तो उसके साथ साथ यह भी विचार हमारे दिमाग में आता है जिस व्यक्ति ने समाज की सहायता से अविश्कार किया है उस समाज को भी उसका फल अधिक से अधिक मिलना चाहिए माननिय मंत्री जी ने भी कहा है कि पेटेंट ला इस सिधान्त पर आधारित होना चाहिए पहरा चेंज मैं समझता हूँ कि पेटेंट ला के पी से दो सिधान्त निश्चित हैं पहला सिधान्त तो यह है कि जो व्यक्ति परिश्रम करके धन लगाकर अपना दिमाग लगाकर के किसी बस्तु का अविश्कार करता है उसके तथा अपने परिवार के लोगों के अधिकारों की जहां रच्षा होनी चाहिए उसके साथ ही साथ जैसा मैंने अभी कहा है कोई व्यक्ति समाज में ब्यार्थ में काम नहीं करता है वरन पिछले समाज के लोगों ने जो जो काम किये होते हैं चाहे बिज्ञान के सेत्र में या प्रदोग की के सेत्र में या किसी अन सेत्र में और जिन के आधार पर वह कोई अविश्कार करता है उसको उसका परतिफल तो मिले लेकिन जो परिनाम हो उसका परतिफल समाज को भी मिलना चाहिए मंत्री महोदय ने कहा है कि जो यह सिधान्त है वह भी इस विधेयक के पीशे अर्ष्थापित किया गया है और इस बात का ध्यान रखा गया है कि जहां हम किसी व्यक्ति के अविश्कार के जो अधिकार हैं चाहे धन के उपार्जन का अधिकार हो या परतिफ्था प्राप्त करने का अधिकार हो उसे परतिफ्था का और चाहे धन का दोनों का लाभ व्यक्ति विशेश को भी मिले दो सकेंड रुकिए अब अशिक एश्पीड में लिखाएंगे पेंसिल कॉपी लेकर तयार हो जाएं रेडी लास्ट रेडी अस्टार्ट महोद है यह भी विचार किया गया है कि जो व्यक्ति समाज में काम करता है चाहे अविशकार का काम करे चाहे दुसरा कोई काम करे उसको उस काम में तब तक सफलता नहीं मिल सकती है जब तक कि समाज का सहयोग या समाज ने जो परिश्रम किया है या कुछ अविशकार किया है उसका उप्योग उसको प्राप्त ना हो उसका उप्योग ओवाह ना कर सके इसलिए जब भी कोई व्यक्ति किसी बस्तू का अविशकार करता है तो अविशकार करने में ना केबल उसका अपना परिश्रम रहता है लेकिन साथ ही साथ समाज ने जो काम किया होता है चाहे विज्ञान के सेत्र में या प्रावदोग की के सेत्र में या किसी अन्षेत्र में उस सबसे भी ओवह लवानवीत होता है इसलिए जब हम किसी अविश्कारक के किसी अविश्कार के अधिकार की इरच्षा करना चाहते हैं तो उसके साथ साथ यह भी विचार हमारे दिमाग में आता है जिस व्यक्ति ने समाज की सहाईता से अविश्कार किया है उस समाज को भी उसका फल अधिक से अधिक मिलना चाहिए मालनिय मंत्री जी ने भी कहा है कि पेटेंट ला इस सिधान्त पर अधारित होना चाहिए मैं समाजता हूँ कि पेटेंट ला के पीसे दो सिधान्त निश्चित हैं पहला सिधान्त तो यह है कि जो व्यक्ति परिश्रम करके धन लगाकर अपना दिमाग लगाकर के किसी बस्तु का अविश्कार करता है उसके तथा अपने परिवार के लोगों के अधिकारों की जहां रच्षा होनी चाहिए उसके साथ ही साथ जैसा मैंने अभी कहा है कोई व्यक्ति समाज में ब्यार्थ में काम नहीं करता है वरन पिशले समाज के लोगों ने जो जो काम किये होते हैं चाहे बिज्ञान के सेत्र में या प्रवदोग की के सेत्र में या किसी अन सेत्र में और जिनके अधार पर होवा कोई आविश्कार करता है उसको उसका परतिफल तो मिले लेकिन जो परिणाम हो उसका परतिफल समाज को भी मिलना चाहिए मंत्री महोदय ने कहा है कि जो यह सिधान्त है ओवाह भी इस विधेयक के पीसे अस्थापित किया गया है और इस बात का ध्यान रखा गया है कि जहां हम किसी व्यक्ति के अविश्कार के जो अधिकार हैं चाहे धन के उपारजन का अधिकार हो या परतिष्था प्राप्त करने का अधिकार हो उसे परतिष्था का और चाहे धन का दोनों का लाव व्यक्ति विशेश को भी मिले झाल